कि हेलोगाइज वेलकम तू मैं चैनल और मैं हूं आपका अर्विन एर्विन और आज की इस वीडियो मेरा हम डिसकस करने वाल है कोडिंग डिकोडिंग का पार्ट सुनकिया है, हमेरा कोडिंग डिसकस coke ये इसने पहले मेरेitelेटर letter to number और आज की class में हम discuss करेंगे group of words वाली coding ठीक है तो ये हमारा coding decoding का आज का last lecture होगा clear तो आज इस last lecture के साथ में हम पूरा topic हमारा finish हो जाएगा और next lecture में हमारा नए topic start होगा ठीक है जो की रहेगा next topic जो हमारा रहेगा वो रहेगा analogy ठीक है analogy को भी मैं mostly तीन पार्ट में ही cover करूँगा उसमें क्या होगा अलग-अलग type के जितने भी तीनो type के analogy होती है मैं उनको cover करूँगा और अच्छे बहुत-बहुत साथे हम questions करेंगे तो चले कर फिर सुरवात करते हैं अपने आज का lecture जो होगा हमारा पास group of words सबसे पहले इसका देख लेते हैं concept concept क्या होजा ग्रूप of words ठीक है concept की बात करते हैं suppose example लेते हैं कोई example example मैंने लिखा I have I have bag और I have bag की जो coding है वो लिखी गई है एक, दो, तीम ठीक है और आपको echo statement दिया गया है जिसके statement है he have tried ठीक है अब इसकी जो coding है वो की गई है यहाँ पर 156 के साथ में ठीक है अभी आपको यह इतना information given होगा suppose आपको एक question आता है जिसमें लिखा हुआ I have bag means 123 and he have bag he have toy means 156 so आपको बताना होगा आपसे अलग-अलग coding पूछ सकता है suppose आपसे पूछा कि I की coding क्या होगी ठीक है bag bag की coding क्या होगी have have की coding क्या हो सकती है toy toy की coding क्या होगी he ही की coding क्या होगी ठीक है तो इस question से आपको अलग-अलग चीज़े पूछ सकता है अब वो अलग-अलग चीज़े पूछेगा तो हम उसको कैसे find out कर सकते हैं ठीक है तो चलेगा सुरू बात करते हैं अभी देखो हमारे पास जैसे कि यहां पे दो अलग-अलग statement है लेकिन दो कुछ-बात होना चाहिए तो comment पार्ट क्या है है यहां पर हमारे पास दोनों statement में वन है तो इतका मतलब यह हुआ कि हैप के लिए जो coding है वो क्या रहेगी वो रहेगी वन तो हैप की तो हमारे डिसाइड होगी हैप की coding होग यह वन तो मैंने यहां पे लिग दिया वन ठीक ह क्लिया अभी अगर कोई हमसे यह पूछ रहता कि आई की coding क्या होगी तो आई की coding तो हमें कंफर्म नहीं क्या है बचा हुआ है और बैग है अब एक गलती मत यह मत कर देना यह अगर आई जैसे आई फर्स पोजिशन पर लिखा हुआ है तो फर्स पोजिशन पर वन लिखा तो अभी मेरे पास यहाँ पर बचा हुआ है बैग और एक बचा हुआ आई तो अब इन दोनों की coding के लिए मैं confirm नहीं हूँ लेकिन लेकिन इतना मैं शार हूँ कि इनकी जो coding होगी वो 2 या 3 में से होगी तो हमारे पास अगर कोई पूछता है आई और बैग के लिए तो इन तो 2 होगी या 3 होगी ठीक है clear same ऐसे ही अगर कोई आपसे पूछ लेता ही की coding और ट्वाइक की coding तो ही और ट्वाइक की coding के लिए जो अंसर होगा वो क्या होगा 5 या 6 तो ही के लिए क्या अंसर हो जाएगा या तो 5 या 6 तो इस टाइप से को करते हैं clear चलेगा तो एक काम करते हैं बाकी अभी हम जो यहां पर कुछ एक्सर टीचे बची हुई है वह हम कोश्चन के माद्य हमसे सीखते रहेंगे तो चलेगा सुरुबात करते हैं हम अपने कोश्चन के साथ में देखो जैसे कि यहां पर हमारे पास पहला कोश्चन है पहला कोश्चन दिया गया है और इस पहले कोश्चन में हमसे पूछा गया है नाइट्स की कोडिंग ठीक है तो आपको यह ध्यान रखना है कि सबसे पहले फोकुस करो कि नाइट्स कहां लिखा है ठीक है नाइट्स कहां लिखा है नाइट्स लिखा है नं नाइट्स कहीं और पर किसी और statement में लिखा वहां से common उठा लें अगर common नहीं होगा तो कैसे करेंगे जैसे कि नाइट्स कहीं और नहीं लिखा हुआ है इसका मतलब नाइट्स का जो code है वह इसी जो चौथा नमर के statement है उसी से मिलेगा और दूसरी बात क्या है इसका coding जो होगा वह विल्कुल unique होगा जो कहीं पर भी repeat नहीं किया गया होगा clear अब यहां पर क्या में पास R है और यहां पर मेरे पास क्या है इसका मतलब statement जो one है और statement जो चार है यह वाला statement और यह वाला statement इन दोनों statement में जो cold की coding होगी वह सेम होगी और यहां पर सेम क्या है मेरे पास वह है क्या है तो अगर कोई हमसे cold की coding पूछता है तो हम कह सकते की cold की coding क्या है वी आएसी होगी clear बट अभी nights की हमें confirm ही नहीं हो रही है और बच्चा क्या है मिल पास आथ क्या और कहीं पर मैच कर रहा है नहीं कर रहा इसका मतलब जहां पर हमारे पास दो code बचे होए जैसे कि मैं और एक वचा हुआ है ठीक तो आर की जो cold कि नियुक है और नाइट्स की जो cold तो होगी वो टी एच-को या पीए इसका मतलब कि वह की दि हो इंसे कोई एक कोडिंग हो गी किसकी होगी nights और ठीकर की क्या होगी तो आप यह कह सकते या तो THO या PA, सेम ऐसे ही, अब कोई तुमसे आर्गी कोडिंग पूछ लेता है, तो आप क्या कहोगे, या तो THO या PA, ठीक है, तो यहां पर आंसर क्या हो जो का, अब को वी आ इस ही, आंसर आप मार्क नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह जो कोड है, वो कोड है, कोल्ड का, ठीक, THO, अब THO और PA, जो THO PA है, इसमें आप शौर नहीं हो, क्योंकि इसमें confirmation है यह नहीं है, कि हम कौन सान समाग करेंगे, तो उस हिसाब से, क्या तो option number A, option number B, option number C, तीनों क्या हो जाते हैं, तीनों हो जाते हैं, रिमूव, ठीक है, जैसे ही तीनों रिमूव होते हैं, तो अब THO या PA, क्लियर, चलेगा, उम्मीद करता हूँ, यह question समझ माया हुआ सभी को, अगले question को करते हैं, अगला question हम से पूछा गया है, end, मतलब, end का coding बताना है, ठीक है, end की coding क्या है, end की coding क्या है, चलिएगा, इसको देखते हैं, जरा, end यहाँ पर हमारे पास कहां लिखा हुआ एंड लिखा हुआ, end के रिखा हुआ, पहले, तो, आब सकर सहे है, end करता इसका हुआ है, थो उप्सक्ATHAN क्या होगा, इसको अगलाइinky घूम्हा हुआ है, अगर आख्या, पहले वाले दूसरे में मैच हो रहा है, यह बाला गृइट, और बचचिए धा यहां यहां वाला बा रिपर्सट्यतों हो जागा लगा एक प्र price कर देता है जर फिए टmail कोर्धा पर खोगा स्ट्य sent तो हमाये पास सचन्रे चैक राइन धान्द हो आइन धान्द की सच्वाइब शीब्स को सब्सक्राइब पीए तो option number जो डी है यहाँ पे वो हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर क्लिया है चलेगा तो एक तो तरीका यह हो गया है ठीक है एक method और है यहाँ पे जिसको हम कहते हैं shortcut shortcut तो shortcut को करने से आपको क्या होगा यह question मुस्किल से मुस्किल 3 या 4 सेकंड का हो जाएगा तीन या 4 सेकंड के अंदर आप इसको अंसर कर देंए ठीक है चलेगा मैं इसको रफ कर देता हूं पूरी इंक को और आपको बताते हैं कि यह पूरा इंक कैसा होगा आपने देखा कि हम हम नहीं फोकस लगा है इसका मतलब जो आंसर होगा वो इन कीशी एक में चेह होगा तो आप यह वाली जो गोड है इनको मैच करो कि कहीं और सिमिलर तो नहीं है ठीके, क्योंकि End जो है वो केवल और केवल सेकंड वाले स्टेट्मेंट में है, बाकि में है ही नहीं है तो D.A.R, D.A.R हमने इन्वोव कर दें, क्योंकि यह क्या है कही नहीं कहीं common है, हमें चाहिए एक तम यूणी कोड़की Quinn के तीयों के यह भी कोई जल्दी मिल जाएगा अगर आपके पास कॉमन नहीं है मतलब कोई भी यूनिक वर्ड है तो आप उसका कोड यूनिक ठोड़ो जो बिल्कुल भी कहीं पर मैच ना कर रहा है तो इसका जी अगर आप अच्छी सी प्रेक्टिस कर लेते हैं दो से तीन जिसको मैंने बॉक्स में बंद कर गया अब वही बात दे का कोड दे आपने आप में यूनिक है क्यों कहीं हो रहा है इसका कोड भी यूनिक होगा तो हम देखते हैं टी आई कि यहीं और नहीं है डी ए आ तो इसका जो अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टी-आई-एम option number C clear अगर कोई हमसे bad का code पूछ लेता bad का चीक है तो bad का code हमने थोटे पहले भी find out करेता bad का second or third से वो हो जाएगा कितना T okay तो bad का code अगर हमसे कोई पूछता है तो वो हो जाएगा T okay और good का मैंने बताया था D A R हो जाएगा good का code क्या हो जाएगा D A R हो जाएगा ठीके और यहाँ पर बचा हूँगा यू अब दो को जैसे आर है आर आर को मैं circle कर देता हूँ R यहां पर, R क्या है? एक और तीन में common है एक और तीन में common होने का मतलब है कि N ने, R की जो coding है वो हो जाएगी N, clear? अब यहां पर क्या remaining है? यहां पर तो remaining U बचा हुआ है, अब U की coding अगर कोई आप से पूछ लेता है, तो आप कह सकते हो कि PIT, PIT जो coding है, वो हो जाएगी U के लिए तो U की coding क्या हुई है? PIT तो यहां पर हमने क्या क्या है? जो हमसे पूछा गया था, वो उसका तो आंसर हमने दिया ही है, विदिना तीन और चार सेकिंड के अंदर, अंदर हमने जो भी बचे हुए codes थे हमने उनको भी find out किया है, ठीक है? कि हम उनको भी कैसे find out करते हैं जल्दी से जल्दी, clear? चलिएगा, अगले questions पर आते हैं अगला question है हमारे पास और अगले question में हमसे code पुछा गया है आर के लिए, ठीक है? तो आर के अगर हम बात करते हैं, तो आर कहां लिखा है, आर लिखा है, last वाले statement में आर कहीं repeat कर रहा है, नहीं कर रहा है, ठीक है? तो अभी आप ये देखो, cold ये तो repeat कर रहा है, ठीक है? night और night भी repeat नहीं कर रहा है, इसका मतलब है कि मेरे पास दो code ऐसे बचेंगी, जो बिल्कुल unique होंगे अब एक और चार में repeatation क्या है, वी आएसी, तो वी आएसी में ने cancel कर दिया, बचा क्या है मेरे पास है, पर टी एच्चो और पी ए, तो आर के लिए जो answer होगा, वो होगा या तो टी एच्चो या पी ए, ठीक है? तो मैंने आपको क्या बताया था भाई, या तो टी एच्चो या पी आपका answer होगा, ठीक है? अब जैसे हम option पे लेखते तो वी आएसी आपका answer नहीं होगा, टी एच्चो नहीं होगा, सी ये भी नहीं होगा, तो अब बचा क्या है हमाई पास option number D, can't be defined, can't be defined का मतलब ये है कि आखड़े आपर्याप्त है, या फिर ये कैसा सकते हो कि आखड़े अधूरे हैं, ठीक है? हिंदी में इसको आखड़े अधूरे हैं, ठीक है? बाकी देखो, बाकी जो question लिखा है, ये बाकी question इंगलिस में ही लिखाएगा, अगर आप ये सोचें कि इसको भी हिंदी में लिखें, ये question ही English में आएगा, same, ठीक है? चलिएगा, अगले question पर आते हैं जड़ा, अगला question हमसे पूछा गया है, twice, twice का quote पूछा गया है, ठीक है, अगर twice के quote की हम यहाँ पर बात करते हैं, तो कहां है, twice हमें पास twice है, हमारे क्या है, पी आइटी, तो मैंने क्या करा, cancel कर दिया, ठीक है, अभी क्या बच्चा है, यहाँ पर और दिखाई यह नहीं देदा, अगर कोई दिखाई इंद्रेस का मतलब, यहाँ पर भी दो code बचे हुए है, ठीक है, दो code बचे हुए है, इन दोने में से कोई एक quote होगा, कि यह, तो बच्चा के code के लिए, या तो answer होगा tab, या answer होगा od, अब depend करता है option पे, जब को तो मैं केवल single अकेला mark नहीं कर सकता, od को भी mark नहीं कर सकता, pit यह तो code है हमारे पास, me के लिए यह तो confirm गलत है, अभी क्या बच्चा है, दो option में एक तो लिखा है data instruction, मतलब यह तो ह होगा आपके पास आखड़े, अधूरे, ठीक है, अच्छा, और यह जो number e पे लिखा है, यह लिखा है nota, nota का मतलब होता है, इन में से कोई नहीं, इन में से कोई नहीं, ठीक, तो अभी यहाँ पे आप confusion वाली बात आती है, अब आप option number d मार्ग करोगे या e मार्ग करोगे, ठीक है, तो देखो, हम option number e, इन में से कोई नहीं है, यह हम तब मार्ग करते हैं, जब हमारे पास जो उपर के option होता है, उनमें answer नहीं मिलता, लेकि अधूरिये वाला, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, हम confirmation नहीं दे सकते answer के, यह TUB होगा या OD होगा, तो उसके लिए आपके पास क्या, आपके पास data की कमी है, मतलब आपके पास जो आंकडे है, वो कम है, ठीक है, तो उस condition में आप क्या करोगे, उस condition में आप option number e को मार्ग क करोगे, ठीक है, data insufficient मतलब कि आंकडे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलेगा, अगला question करते हैं, अगला question है, हमारे पास is, इन्हों ने हम से पुछा, is की coding यहाँ पर क्या होगी, ठीक है, अब इस कहां लिखा है, इस देख लो एक बास, इस लिखा है, मेरे पास statement number two म बंद करा, ठीक, अभी अपने पास क्या बचता है, वाटर, तो क्या वाटर कहीं पर repeat हुआ है, हाँ भई repeat हुआ है, और life, life repeat हुआ है, हाँ भई repeat हुआ है, इसका मतलब, एक तो हमाँ पास one और two में common मिलेगा, one और two में क्या common मिलेगा, यहाँ पर होगे n ने, ठीक है, और ती ओडी बचा हुआ तो टी ओडी आंसर हो जाएगा, इसके लिए option number C, इसका एक दम सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, अच्छा अगर हम बाकी के code की बात करते हैं, तो वाटर का हमने बताया है, ने हो गया है, ठीक है, तो वाटर का कितना हो गया है, अगर कोई हमसे पूलता लाइफ, ठीक है, तो लाइफ का हो जाएगा, हमरे पास जे ओ, जे ओ, क्योंकि एक और चाल में common उठाया है, ठीक है, अच्छा, ट्वाइक का भी हमने आइधिंग, थोड़े पहले बताया ही था, ठीक है, और मी का, यहाँ पर मी का क्या है, मी का मिल जाएगा, हमें असल नि अगर कोई हमसे end और death का पूछे, तो answer क्या हो जागा, l, i, n, या फिर c, o, t, तो इन दोनों में से कोई एक होचेगा, ठीक है, क्लियर, चलिएगा, अगले question पर आते हैं, अगला question है, हमारे पास frocks, हमें बताना है frock का code, कि फ़री, frock का code क्या है, तो frock कहां लिखा है, तो frocks को मैंने क्या करा, एक box के अंदर बंद कर दे, यो कि मुझे इसका code बताना है, clear, तो भाई, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, अभी क्या बच्छा, यहाँ पर good or little, तो good or little क्या कहीं repeat हो रहा है, हाँ, good repeat हो रहा एक और दो में, देखो यह रहा एक में, और यह रह पीट करा, चाह, मतल हुआ, इसका confirm answer मिल ही जाएगा, तो एक और दो में, क्या repeat करा है, एक और दो में repeat करा है, जैट सी आई, तो good के लिए code हो जागा, जैट सी आई, ठीक है, और एक और चाहल में repeat करा है, तीक है, डीएस डास, ठीक है, अजित कर यह code होगे little का, बच्छा क ивается है। नहीं होगा DEEस नहीं होगा यजई नहीं होगा अब मेरे पास क्या आन्सर भचा हुआ है नोटा है मतलब कि इन में से कोई नहीं। एनमें नहीं। नहीं। तो अभी हमारे पास prob था्ता हमारे पास कंफर्म हान चाहता कि वे फ्रॉक्स का जो कोड है वो Mxy होगा लेकिन Mxy option में नहीं है option में नहीं है तब हम इसको mark करें कि इन में से कोई नहीं ठीक है के लिए चलेगा option number E यहां पर सही अंसर होगा अगले question को करते हैं जड़ा अगला question है हमारे पास always ठीक है आप अब एक काम करो मैंने बहुत सारे question करवा दिये हैं यहां पर आपको क्या करना है वीडियो को pause करो और आप खुद से try करो जब तक आप खुद से try नहीं करोगे तब तक बिल्कुल भी practice नहीं बनेगी ठीक है तो अलवेस का quote हम यहां पर बताएंगे always always कहां लिखा मेरे पास इसेकिंड वाले statement सेकिंड वाले statement है अभी मेरे पास क्या लिखा है पर सीख लिखाय तो सीख तो common मेरे पास कहा पर statement 2 और statement चाहर बचा क्या है नॉलेज कहीं पर repeat कर रहा है ठीक है यह रहा सो में नॉलिज्स तो सेकिंड और स्वाहिए तो हमारे पास एक तो सेक्टंड और सवाल्ड का और सब्सक्राइब और प्रफिर हम अपने अगला चॉशन हमसे पूछा है सीग का अगर हम सीग को देखते हैं तो देखा तो हमारे पास statement two statement two और statement number four में match होगा ठीक है इसका मतलब दो और चार में देख लो भाई क्या चीज common है तो c का जो code है वो हो गया बी आई एस option number c बिल्कुल correct answer होगा ठीक है काफी easy question होते हैं तो इनसे घपराना नहीं है यह वो question है जो आपको solid marks देखे जाते हैं और confirmation साथ होता है कि आपका जो answer को वो बिल्कुल सही होगा ठीक है चलो अगला question करते है अगला question है हमारे पास mix ठीक है अब बचा क्या में पास girl तो गल्ल क्या में पास कहीं repeat हो या DRS ठीक है इन दुनों में से कोई एक option में आंसर होगा तो COS हो नहीं सकता DRS अकला होगा नहीं अकला होगा option number D में लिखा है आइदर B और C B का मतलब है option number B और option number C तो हमें तो यहीं बताना DRS और NVG में से कोई इन में से कोई एक आंसर होगा तो इन्होंने इस बार क्या करा option में एन्वी जी और DRS ना लिखे option के नंबर लिख दिए कि B या C में से आंसर होगा ठीक है उसका आप गलती से यह मत करने कि इसके नहीं तो यह options के लिखे है ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा option number D जो है हमें आपास हो जगा है सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं अगला कोशन है इस इसका इस ब्लू तो ब्लू का हमें यहां पर क्या करना है तो ब्लू का लिखा है वह हमारे पास मिला ब्लू एक तो नंबर तीन वाले statement मैं मैं और एक 10 वाले स्वीं मतलब कामन न तो यहां पर कौमन क्या है यहां पर दिखा डिया है तो C क्या हो जाएगा हमाले पास हमाने पास SIGA code आ गया है SIGA code इसका अभी बूगा code हम निकाली चुके है आर्थ बचा क्या है पर SKY अब SKY का जो code होगा वो क्या हो जाएगा वो हो गया 1 बिल्कुल इजी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है यहाँ पर क्या बचा डीप जो बचा हुआ है डीप के लिए code कितना हो जाएगा डीप के लिए code हो जाएगा दो और सबसे नीचे वाले statement में क्या बचा है looks बचा हुआ है तो looks के लिए आपको smilin और जी ठीक है यहाँ इसको हटा देता हूँ ठीक है समझ मच आएगा अभी क्या है हमें बताना है smiling the code smiling यह रहा ठीक है smiling अभी क्या दोख अपने पास क्या है she she हमने पास क्या है common है मतलब कुछ common मिलेगा और इक क्यों क्यों मिलेगा is common है is common है यहाँ इंदोनों में कुछ common मिलेगा अब दोखो यहाँ पर री ची के लिए कोड नहीं है क्योंकि इस इस तीनों में है और अर्पी इसके लिए उपकर कर दो तो और ए जो है वह वह हो गया है इसके लिए कोड ठीक है इसके लिए होगे औरने के नइक यहां पर जो है वो होगा फिर के लिए आदब हैंक यहां पर चाहिए है यहां में होगा है ही मेरी किली क्या है वह बचा यहां मैं मत्माइलिंग के समयältि के nest लिए जो could होगा वो होगा किस के लिए इस मेलेडेक थिक है तो apa 6 क्या होगा हुगा यह TYK चलिएगा अगला question करते हैं कि अगला question है हमारे पास गॉत गूड का बताना यहां पर हमें किसका बताने गूड का तो व जोड गूड यहां पर लिखाया statement number deux exist तो हमाई पास common क्या है इस है इसको हटा दो मतलब इन दोनों में क्या common है मोट ठीक है अभी क्या dancing भी हटा ना में को dancing अगर मैं इधर से हटाऊंगा तो मेरे पास क्या में पास PIC, VIC और NIC ठीक है तो यहां पर क्या लिखावा है winter is cold okay हमें बताना है किसका summer का ठीक है summer का summer की यहां पर बात करते हैं summer तो कहां लिखा है यह जा है statement number 2 में summer ठीक अभी is और hot common है इस तो किस में है first और second में यहां से हटा दो मतलब की मेरे पास NIC NIC इसके लिए code हो गया अभी hot क्या है second और third में तो RE हटा दो यहां से common है बच्चा क्या TO तो TO answer हो जाएगा किस पर यह summer के लिए देखो काभी easy question है यह और बहुत ही अच्छे है ठीक है चलिएगा अगला question करते हम अगला question है यहां पर mangoes हमें बताना है किसका code है mangoes का ठीक है mangoes की बात करते है तो भाई mangoes कहां पर लिखा है यह लिखा हमाई पास last वाले statement में अभी तो को अपने पास क्या R not ripe यह बिल्कुल पूरा का पूरा आपको क्या दिखा देखा सेम दिखा देखा सेकेंड वाले और किसमे third वाले में ठीक है और R ripe किसमे है first में भी है ठीक है तो R और ripe मतलब जो दो code है वो क्या है वो तीनों में सेम हुना जाएं दो code तो तो भाई यह देखो कि दो-दो code सेम क्या है M-I-N-K M-I-N-K और M-I-N-K ठीक है एक तो यह हुआ और एक और होगा PE और PE और PE तो यह कोड है अब देखो यहां पर बहुत अच्छा कोशन बन सकता है एक कि भाई आर के लिए code और आर आई पी के लिए code यहां पर जो यह आंसर होगा इसका या तो हो जाएगा PE में से या हो जाएगा M-I-N-K क्योंकि नहीं नौट के अगर हम बात करते हैं नौट हमारे पास क्य क्या हो जाएगा नौट का हो जाएगा में ठीक है M-A-Y में क्लियर अच्छा आगे हैं बात करते हैं अभी यह हमें अभी मेरे पास क्या बचा हुआ है में खत्म यह बचा हो ले ओ यहां पर और यहां पर बचा हुआ है N-U-E तो N-U-E तो code हो गया है मैंगोस का ठीक है तो यह तो हमने बता दे मैंगोस का code क्या हो गया है N-U-E और अगर कोई हमसे गलती से भी यह पूछ लेता कि R और राइप का code अगर कोई हमसे कहता ने कि R का code बताओ तो आपको यह answer लिखना पड़ेगा या यह answer मार करना पड़ेगा या तो P-E होगा या M-I-N की क्योंकि confirm नहीं है क्योंकि दोनों में same है तुम कैसे कहते हो कि R का code मिंक होगा या P-E होगा तो इसमें हम इस्तमाल करेंगे या तो या तो P-E या मिंक क्लियर चलिएगा उम्मिद करता हूं समझ में आ गया होगा अगर नहीं समझ में आता है तो भाई आप मुझे करो कमेंट मुझे बताओ कहां पर आपको दिक्कत है चलिएगा पिर अगला question करते हैं अगला question है यहां पर हमारे पास barking ठीक है श्कर बार्किंग कहां पर लिखा हुआ है मेरे पास यह barking लिखा हुआ है पहले वाले statement यह बार्किंग है तो बाकी को हमें हमें करना पड़ा कर डॉक्स की यू एंड यह हो गया है और third first और third में है tom और tom बचा क्या है sud ठीक है तो sud क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास answer यह हो जाएगा sud किसके लिए हो जाएगा फार्किंग की हो ठीक है खाफी easy question था कोई दिक्कत ही नहीं थी इसमें ठीक है अगला question है हमारे पास good ठीक है गुड का code हमें बताना है तो गुड कहां पर लिखा हो अब गुड लिखा हो है हमारे पास second statement में ठीक है second statement में लिखा है good अभी क्या मुझे remove परना house और is मतलब house में यहां से remove कर रहा first और second में तो मेरे पास क्या जाएगा dan और dan इस हम remove करेंगे second और third से second और third से क्या remove वा एफाईटी और एफाईटी बचा क्या है यहां पर के ओ एन तो good का code हो गया के ओ एन option number 4 ठीक है तो option number 4 क्या हो जाएगा यहां पर सही answer हो जाएगा किसके लिए good के लिए ठीक है अगला question हमसे पूछा गया सरकार Sunday Sunday का पूछा गया है तो Sunday का लिखा हुआ Sunday लिखा हुआ मेरे पास number 1 वाले statement तो भाई हमें गया करना है रिमूव कर और Sunday और कहीं लिखा हुआ है नहीं संदी के लिए संदी का जो code है वो क्या होगा टी आद आई ठीक है अगले questions पर आते हैं और अगला question है हमाले पास habit ठीक है habit कि अगर यहां पर हम बात करते हैं तो भाई habit कहां पर लिखा हुआ है habit लिखा हुआ है second statement में यह रहा habit ठीक है habit की अगर हम देखते हैं बच्चा क्या हमें पास avoid और harmful तो common क्या है यहां पर common है हमाले पास nat nat इसका मतलब यह तो होगा harmful का code अब क्या है avoid क्या है दो और तीन में मिलेगा डी ओ और common है ठीक है तो यहां पर जो रहा है अंसर हो जाएगा वी ओ जी ओजी option नमबर एं अंसर हो जाएगा habit के लिए यह बिद्द कंटर होगा चलो अगया question करते हैं अगला question हमसे पूछाए है has के लिए code ठो है जो है हमारे पास अगर हम है की बात करते हैं तो हैस के सबस्क्राइब करते हैं ओधा इन की यो यहां से हटा दिया है और डिया है इसका काम में एक काम बिदियों डिखे बचा क्या है में पास इंड मैं जो कहीं पर भी रिपीट नहीं हुआ होगा तो हैस के लिए जो कोड हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नमबर दी सी यू एस ठीक है समझ में आ गया तो यह काफ़ी इजी कोशन है अलपस समझने की देरी होते हैं आप अच्छे से समझ लिया है तो यह कोशन तीन से चार्ट सेकेंड के अंदर निका काम खत्रम हो जात थार्ट बाले स्टेट्मेंट हमारे पास कहां पर है यह रहा यह जो फ्रोट नमें बचा क्या है है लो न आंसर हो गया किस के लिए के लिए टीक है जूब बचे हुए कोड है जो बचे हुए वर्ट से उनके भी कोड आप कर सकते हैं एक अगले पूशन अम से पूछा गया हॉट का ऊंपर है और हमारे पास नंबर वन वाले स्टेट्मेंट के अंदर है तो हमें क्या करना है दो कोड को रिमूब करना है देखो कौन कौन से मैच कर रहे हैं पी यू एल इसको हटा दो ठीक है यह कोड हो जा फूर्ट के लिए अभी क्या है ब्रिंग अब बिरिंग कहीं और है ही नहीं तो मतलब आंसर नहीं मिलेगा तो हो जाएगा D.O.M. या फिर T.A. में से ठीक है D.O.M. में T.A. में से अब आइदर या तो वाला option तो है ही नहीं है या तो वाला option तो है नहीं है तो हम किसको मात करेंगे cannot be determined मतलब आंकड़े अधूरे हैं ठीक है ना option है बढ़ी के लिए चलो फिर अगला question करते हैं अगला question हमसे सरकात पूछा गया आशा तो आशा कहां पर है ये रही हमारे पास आशा ठीक है आशा तो आशा तो आपकी जिन्दगी में भी होने चाहिए मतलब आशा ठीक है तो सब्सक्राइग कोडि ये अपित है मतलब करते हैं और आशा केवल यूनीक वर्ड है तो उसका जो कोड होगा वो भी यूनीक ही होना चाहिए तो यहां पर इसलिए सही आंतर हो जाएगा जी एक लिए अगर आपको बाजी के कोड भी बताने हैं तो जाए जैसे कि अगर किया कोड का ड का सकते हैं अगर आपको आपसे यहाँ पर इनका code पुछ लेता है तो आपके पास हो जाएगा answer PO या तो SUR ठीक है? तो या तो PO या SUR इन में से कोई एक आपका answer हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर confirmation नहीं है ठीक है? चलो अगला question करते हैं अगला question है हमाई पास literature literature का हमसे पूछा गया है ठीक है? किसका code पूछा गया है? literature काहां लिखा है? literature हमाई पास second वाले में भी लिखा हुआ है और literature लिखा हुआ है हमाई पास third वाले में ठीक है? यहाँ पर भी लिखा हुआ है ठीक है? तो भई हमाई पास चाहिए common अब यह दखो कि 2nd और 3rd में और कुस कॉमन तो नहीं है, चिह कै, और हर नौध corner अब ही और हर नौधिक, love is और इस और इस भी common और नौध यहां पर दखाऊ तो मतलब यहां पर 3 3 common code मिलने कि इसमें 2 और 2rd में. 3 तो 3rd में यह तिन 3 3 common code है उसको उठा लेते हैं, पहले तो बहुत मुझे दिखा दिया ओ एन आई डी ठीक है ओ एन इडी ये रहा ठीक है फिर आई प्रीव को मिला सी आई एंटी ओ सी आई एंटी ओ यह मिला और फिर में पाथ दिखा सी टी एसाई और टी एसाई अब हमें कैसे पता चले है कि लिट्रेश्टर कोड कौन सा है करेंगा option को remove option मतला है यह जो is है इस तीनों में है मतलब एक ऐसा code होगा और यहां पर हर हर और जो is है वो तीनों के अंदर है यहां पर तीनों मेंच करता है इसको हटाओ TSI TSI और TSI इसको मैं क्या करूँगा हटा दूँगा यह रहा TSI है तो बचा क्या बचा में पास O IND योकि O IND ऐसा यूनिक कोड बचा हुआ है सेकिन और थर्ड में जो केवल और केवल लिट्रिचर को डिनोड करता है ठीक है तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा और दूसरे स्टेटमेंट में तो लिखे हुए नहीं है ठीक है के लिए चलिएगा अगले कोशन पर आते हैं अच्छा अगले कोशन पर आने से पहले अगर कोई हमसे गलती से यह पूछाता कि हर का या इस का कोड बताओ तो हर या इस हर या इस का जो कोड होगा वो हो जाए ठीक है तो अगला कोशन है हमारे पास हमसे पूछा गया है अब यहां पर हमारे पास क्या है मताब यूनिक चाहिए दो पर नहीं पांच तो हुआ हाँ ठीन भी धी तो हाँ तो अंसर क्या आंगे है है दो, ठीक है तो आर के लिए जो अंसर हो जहेगा वो हो जहेगा option number A, डो, ठीक है तो देखो, यहां पे हमने कफी साथ अर जो आज की class हमारे पास रही है वो क्या रही है हमारे पास हमने finish किया है group of words की coding ठीक है group of words की coding ठीक है और जो next class रहेगी साथ number की जो class देगी उसमें हम start करेंगे topic अपना analogy और analogy की आएगा उस दिन part 1 मतलब कि जो कल की class रहेगी वो रहेगी analogy part 1 ठीक है analogy को भी मैं तीन parts में divide करके बनाओंगा अलग-अलग बहुत अच्छे से उसको explain करूंगा ठीक है आप बहुत सारे questions करेंगे तो यहां पर I think उम्मीद है मैंने काफी सारे questions करवाए हैं कहां से किस topic से coding decoding से ठीक है तो इस topic आप 400 questions की practice कर लो यहां पर अके लिए topic coding decoding से मैं guarantee लेता हूँ इस बात की अगर coding decoding से कोई भी questions आएगा तो आपका छूटे का नहीं यहां पर ठीक है न तो ठीक है फिर मिलते हैं अगली class में इस video को यहीं पर समाप्त कर देते हैं तब तक के लिए take care